तो हेलो दोस्तों, क्या हालचाल आप सभी के और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो आज हम आपके लिए लेकर के आने वाले हैं कि चैनल का बैनर किस तरह से बनाते हैं। तो आज हम आपको सिखाएंगे बैनर बनाना। तो चलिए हो जाइए तैयार और बैनर बनाना सीखते हैं अपने मोबाइल से।
तो दोस्तों आ चुके हैं हम अपनी स्क्रीन पर मोबाइल की। तो यहाँ पे एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ने वाली है जिसका नाम है pixellab। तो प्ले स्टोर पर pixellab टाइप करेंगे और pixellab का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेंगे और ओपन करेंगे। तो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट चॉइस कर लेंगे और यहाँ पे टेक्स्ट को डिलीट, यहाँ पे बैनर साइज अपना सेलेक्ट कर लेंगे। तो इमेज साइज में जाएंगे तो यहाँ पे YouTube banner, YouTube channel banner को सेलेक्ट कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे YouTube banner सेलेक्ट कर लिया, ओके कर दिया। तो यहाँ पे हमें कुछ इमेजेस की ज़रूरत पड़ेगी जो कि मैंने डाउनलोड करके रखी है गैलरी में। तो चलिए हम चलते हैं अपनी गैलरी में। तो यहाँ पे डाउनलोड से ले लेंगे हम, इमेज पे जाएंगे, डाउनलोड पे जाएंगे और ये सारी इमेजेस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे कुछ साइज होता है जो कि थंबनेल का, उसे हम सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हमने सेलेक्ट कर लिया, इसको रिलेटिव साइज पे क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे और यहाँ पे फुल स्क्रीन कर देंगे और फुल हंड्रेड कर देंगे तो ये पूरा हमारा। तो यहाँ पे हमें स्क्रीन लॉक कर देंगे यहाँ पे क्लिक करके, तो ये हमारा लॉक हो गया। चलिए यहाँ पे कुछ और ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम कलर चेंज कर लेते हैं। तो बीच वाले का हम कलर, जो भी हम कलर रखना चाहें वो हम रख सकते हैं अपने हिसाब से। तो यहाँ पे मैं कोई कलर ले लेता हूँ जो भी हमें सूटेबल लगेगा, आपको जो अच्छा लगेगा वो आप कलर ले सकते हो। यहाँ पे यहाँ पे मैं सेलेक्ट अलग-अलग कलर चेंज करके दिखा रहा हूँ आपको कि किस तरह से कलर आप चेंज कर सकते हो। तो ये देख सकते हो आप, कोई भी कलर ले सकते हो। फिलहाल मैं ये वाला कलर रख लेता हूँ। तो ये कलर रख लिया हमने। चलिए ये कलर हो गया हमारा। चलिए तो हम यहाँ पे कुछ इमेजेस ऐड कर लेते हैं। चलिए चलते हैं फिर से गैलरी में और यहाँ से फिर से डाउनलोड में ले लेते हैं कुछ इमेजेस।
तो चलिए यहाँ पे सोशल साइट वाली इमेज ले लेते हैं। तो ये ले ली हमने, इसको एडजस्ट करते हैं और इसका कलर चेंज कर देते हैं, रेड कलर लगा देते हैं इसको और इसको एडजस्ट कर देते हैं, एडजस्ट करते हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा जूम बढ़ा लेते हैं जिससे आसानी हो लगाने में। तो जूम कर लिया, जूम पे क्लिक करेंगे और जूम को फिर से अन क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपना फिक्स हो जाएगा जूम। तो अब यहाँ पे छोटा बड़ा कर सकते हो इसको, जितना आपको साइज चाहिए, जितना जहाँ पे लगाना है वहाँ लगा सकते हो उठा करके। तो चलिए मैंने यहाँ पे इसको फिक्स कर दिया और इसको भी हम टैक्स ले लेंगे अपने चैनल का नाम। तो यहाँ पे जो भी अपने चैनल का नाम है, तो मैं अपने चैनल का नाम डाल देता हूँ Ramrathore340। तो ये मेरे चैनल का नाम है। तो यहाँ पे टाइप कर दूँगा अपने नाम। तो मैंने अपना नाम टाइप कर दिया चैनल का और इसको यहाँ पे एडजस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे फ़ॉन्ट साइज़ भी आप चॉइस कर सकते हो, जो भी आपको फ़ॉन्ट साइज़ लेना है, जो सा आपको अच्छा लगे। तो यहाँ से देख सकते हो कितने सारे साइज़ हैं। तो यहाँ से ले लिया मैंने। और फिर आगे क्या करना है, आगे इसको थोड़ा सा हम देते हैं थ्री डी टाइप का। तो थ्री डी पे क्लिक करेंगे, ओके कर देंगे, ओके कर देंगे। यहाँ से थ्री डी का कलर भी चेंज कर सकते हो, तो शेडो भी दे देंगे थोड़ा बहुत इसका। चलिए तो ये हमारा हो गया कंप्लीट नाम का। चलिए इसको लॉक कर देते हैं दोनों स्क्रीनों को। तो हमने लॉक कर दिया। तो चलिए यहाँ पे कुछ और इमेजेस ऐड कर लेते हैं। तो हम यहाँ से फिर से प्लस आइकॉन पे जाएंगे। तो चलिए प्लस आइकॉन पर दबाएंगे फ्रॉम गैलरी में, और यहाँ पे डाउनलोड में कुछ और इमेजेस हैं जो हम और लगा लेते हैं। तो चलिए चलते हैं इमेज। तो यहाँ से अपना थंबनेल लगा सकते हो। तो मैं फ़िलहाल अपना फ़ोटो लगा रहा हूँ थंबनेल की जगह पे। आप भी अपना फ़ोटो लगा सकते हो, थंबनेल लगा सकते हो, जो आपको लगाना है। आप राइट में भी लगा सकते हो, लेफ्ट में भी लगा सकते हो। तो फिलहाल यहाँ पे लेफ्ट में लगा लेते हैं। चलिए हमने लगा लिया लेफ्ट में इसको, और यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्ट नहीं हो रहा है तो चलिए नाम को थोड़ा सा करते हैं अनलॉक और इसको एडजस्ट कर देते हैं, जिससे अपना इमेज पूरा आ जाए। तो इमेज को एडजस्ट कर देते हैं, छोटा बड़ा करके एडजस्ट कर देते हैं। तो ये हो चुका है एडजस्ट, इसको भी लॉक कर देते हैं और नाम को भी लॉक कर दिया।
चलिए थोड़ी सी जगह बची है राइट में, तो यहाँ राइट में भी कुछ ऐड कर देते हैं। चलिए राइट में मैं फिर से प्लस आइकॉन पे क्लिक करूँगा और गैलरी में जाऊँगा और यहाँ से कुछ और <coughs> सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने सेलेक्ट कर लिया। तो यहाँ पे यूट्यूब का लोगो लगा देते हैं। तो यूट्यूब का लोगो, और इसको क्रॉप भी कर सकते हैं। तो नीचे ऊपर से क्रॉप कर देते हैं और ओके कर देते हैं और इसको एडजस्ट कर देते हैं। छोटा बड़ा करके एडजस्ट कर दिया। ये हमने लगा दिया राइट में। चलिए हमने एडजस्ट कर लिया और तो ये हमारा बन के तैयार हो गया मोबाइल के लिए। तो अब बनाते हैं लैपटॉप और डेस्कटॉप के लिए। तो जो राइट और लेफ्ट में जो साइट है खाली है, वहाँ पे कुछ इमेजेस ऐड कर देते हैं। तो गैलरी में से सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे दूसरा यूट्यूब लोगो ले लेता हूँ। इसको थोड़ा बहुत क्रॉप कर लेते हैं और ओके कर देते हैं और इसको यहाँ पे एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा इसको जूम आउट कर लेते हैं तो जिससे आपको लगाने में आसानी हो। तो यहाँ पे मैं जूम कर लेता हूँ इसको, तो जूम कर लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्ट करके जूम कर लेते हैं। चलिए मैंने जूम कर लिया और इसको इमेज को सेलेक्ट कर लेते हैं, लगा देते हैं सही से। तो ये हमारा लग गया। तो ये राइट साइड कंप्लीट हो गया। अब जाते हैं लेफ्ट की तरफ। तो जूम पे फिर से क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसको लॉक कर देंगे। चलिए यहाँ के लिए भी कोई इमेज सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर से गैलरी में जाएंगे तो गैलरी में यहाँ से इमेज ले लेंगे। तो इस बार हम दूसरी इमेज ले लेते हैं। तो ये फ़ोन वाली यूट्यूब पे हमने ले लिया और इसको भी हम एडजस्ट करेंगे। चलिए कर देते हैं एडजस्ट इसको लेफ्ट में, इसको छोटा बड़ा करके। तो इसको जूम आउट करके जूम पे क्लिक करेंगे और इसको जूम कर लेंगे और यहाँ पे इसको सेट करेंगे। तो इस तरह से हमारा ये सेट हो चुका है। थोड़ा बहुत और एडजस्ट करके इसको बिल्कुल लगा देते हैं। चलिए दोस्तों, तो ये हो चुका है हमारा कंप्लीट।
चलिए दोस्तों ये हो गया कंप्लीट। तो इस तरह से हमारा ये बैनर बन के हो गया तैयार। और इसको अगर हमें सेव करना है तो क्या करना होगा, सबसे ऊपर आइकॉन दिया है शेयर का, तो चलिए शेयर पे क्लिक करेंगे। तो जैसे शेयर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शेयर का बटन दबाएंगे तो यहाँ पे आपकी सोशल साइट खुल के आएंगी। मैं व्हाट्सएप पे शेयर कर रहा हूँ और व्हाट्सएप पे शेयर कर लिया और इसको ओके कर दिया। तो ये हमारा व्हाट्सएप पे देख सकते हैं इस तरह से बन के तैयार हो गया। तो इसे अपने यूट्यूब बैनर लगा।
अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा के रखिए, जिससे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।